हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अपने घरों पे सेफ होंगे। जैसे कि कल हम लोगों का एग्ज़ाम हुआ था VLW का, और आज हम लोगों ने कहा था कि हम लोग फॉरेस्टर की क्लासेस पे आएंगे। फॉरेस्टर की क्लासेस किस तरीके से होंगी, सबसे पहले उससे भी पहले जो एक सबसे बड़ा डाउट आप लोगों के दिमाग में है वो है सिलेबस को लेके। तो आज हम लोग सिलेबस को डिस्कस करेंगे, फिर क्लासेस का जो स्केड्यूल होगा उसको यहाँ पे थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। वीडियो शुरू होने से पहले आपको बता दूं, फॉरेस्टर का जो कोर्स है वो हमारी ऐप पे अवेलेबल है। अगर आप लोग इसको लेना चाहते हैं तो आपको ये मिल जाएगा। और साथ ही साथ Finance Accounts Assistant का जो हमारा दूसरा सबसे मेजर टारगेट होने वाला है, इस पे आप लोगों को 20 टेस्ट जो हम लोगों ने पहले कहा था उसको बढ़ा के अब 30 कर दिए गए हैं। और मॉक टेस्ट का स्केड्यूल अब आप लोगों के सामने है। फिलहाल अगर आपके एग्जाम में कोई भी अपडेट ऐसा नहीं मिलता है तो हम लोग इसको इस सीक्वेंस में चलाएंगे। अगर Jkssb एग्जाम डेट्स के साथ आता है तो ये जो स्केड्यूल है थोड़ा सा हम चेंज कर देंगे, बट हर 7 दिन का टाइम स्टार्टिंग में आपको यहाँ पे दिया जाएगा टेस्ट को लेके। तो डिटेल में इसके ऊपर मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा। फिलहाल आज की क्लास जो है वो है फॉरेस्टर के सिलेबस को लेके। अब बात करेंगे यहाँ पे फॉरेस्टर के सिलेबस में क्या गिवन है। देखो, सबसे पहले तो अगर मैं यहाँ पे बताऊँ, जो फॉरेस्टर का सिलेबस यहाँ पे दिया था और इसके साथ साथ ही आपका सोशल फॉरेस्ट्री वर्कर का भी दिया था, लेकिन हम पहले फॉरेस्टर का डिस्कस करते हैं। यहाँ पे हमें 5 सेक्शंस जो है वो दे दी गई हैं। अब 5 सेक्शंस में हम लोगों ने जैसे VLW का एग्जाम देखा था, उसमें अलग से जो सेक्शंस गिवन थी उसके नीचे सब टॉपिक्स जो थे वो अलग से हमें मेंशन थे कि क्या क्या पूछा जा सकता है। लेकिन इस एग्जाम में ऐसा नहीं है। इस सेक्शन में हमें 5 सेक्शंस तो दे दी गई हैं, लेकिन सिलेबस को बाइफर्केट नहीं करा, जो एक कंफ्यूजन यहाँ पे क्रिएट कर रहा है कि पढ़ना क्या है सर। अब यहीं पे पॉइंट जो आता है सबसे बड़ा, तो देखो मैं यहाँ पे आपको थोड़ा सा डिटेल में बताऊंगा इन 5 सेक्शंस में क्या क्या चीजें आपको देखने को मिलेगी। सबसे पहले बात करते हैं सेक्शन नंबर 1 की, जो होगी आपकी 32 मार्क्स की। और इसी सेक्शन में आपको बता दूं ये गेम चेंजिंग सेक्शन होगी। यहाँ पे जो लिखा गया है वहां पीपल आपको लिखा गया है बेसिक साइंस क्वेश्चन पेपर होगा, ऑब्जेक्टिव टाइप ये डाला जाएगा और आपका जो मेन एम होगा वो एप्टीट्यूड टेस्ट करने का होगा कैंडिडेट्स का इन बेसिक साइंस। अब ये जो वर्ड यूज किया गया है बेसिक साइंस, और यहाँ पे जो मेन चीज है वो लिखा गया है कि 12th स्टैंडर्ड का ये आपका क्वेश्चन पेपर जो होगा वो सेट किया जाएगा विद इक्वल वेटेज। अगर इक्वल वेटेज की बात करें तो 10 10 12 मान लो, या फिर 11 11 10 मान लो, इस तरीके से 3 सेक्शंस को बात करी गई है। इक्वल वेटेज में हम लोग नहीं जाएंगे। रीजन क्या है कि VLW के एग्जाम में हम लोगों ने देखा था कि सिलेबस बहुत वास्ट था, लेकिन बहुत सारे टॉपिक्स को टच भी नहीं करा गया था Jkssb के द्वारा पेपर सेट करने के लिए। तो चलो इस पर हम ऑब्जेक्शन रेज नहीं कर सकते क्योंकि पेपर में वो कुछ भी डाल सकते हैं। सिलेबस मेंशन जो था, बात यह है कि उसके बीच से था। अब टॉपिक से क्वेश्चन नहीं पूछा गया है तो वो अलग बात है। बच्चे कह रहे थे कि हमने मॉडर्न History वगैरह बहुत पढ़ी, वो कोई बड़ी इशू नहीं है, आपको हर एक सब्जेक्ट में अगले एग्जाम में वो काम आ जाएगी। अब बात करते हैं यहाँ पे सबसे पहले साइंस के ऊपर। देखो साइंस की अगर मैं बात करूँ, साइंस के लिए हमारी जो फैकल्टी है वो हम लोगों ने बिल्कुल आपके लिए बेस्ट लेके आए हैं, जो आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो पढ़ाएंगे। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं, फिजिक्स आपको एजाज सर पढ़ाएंगे। इस फिजिक्स कंपोनेंट के लिए आपको जो है इलेवन ट्वेल्थ का करवाया जाएगा। साथ ही साथ आपको जो बेसिक न्यूमेरिकल है उसको भी कवर करवा दिए जाएंगे यहाँ पे ही हमारी क्लासेस में। और कोशिश ये की जाएगी कि अगर इसके 10 से 11, क्योंकि ये देखो ये जो सेक्शन है ना ये कहीं ना कहीं बाकियों से ज़्यादा स्कोरिंग है और 10 से 11 नंबर अगर आप लोग यहाँ से ले पाते हैं, एक कॉम्प्रिहेंसिव वे में आपको पढ़ाया जाएगा। ऐसा नहीं है कि हम लोग जेके सी ई टी या फिर हम लोग नीट की तैयारी कर रहे हैं या हम आई I T JEE की तैयारी कर रहे हैं। हमारा मेन एम सिर्फ ये है कि जो Jkssb क्वेश्चन पूछता है वो किस लेवल के क्वेश्चन पूछ सकता है, वो या तो आपके एसएससी लेवल के होंगे या फिर आपके जो आरआरबी के एग्जाम्स होते हैं रेलवेज के, वहां से जो स्टैंडर्ड क्वेश्चन बनते हैं उसको हम लोग यहाँ पे करवा देंगे। जो आपको थ्योरी की जरूरत होगी वो साथ में करवा देंगे, किस तरीके के क्वेश्चंस बन सकते हैं वो हम लोग इस पर डिस्कस करेंगे। पर 30 से 40 लेक्चर इस पर आपको मिलेंगे। देखो पढ़ना तो पड़ेगा, ऐसा नहीं है कि आप लोग बस जाएंगे। और यहाँ पे एक एडवांटेज ये है कि सब साइंस स्टूडेंट ही हैं, ऐसा नहीं है कि आर्ट्स और कॉमर्स वाले भी आगे पढ़ रहे हैं, उनको ज़्यादा मुश्किल होगी। आप लोगों ने तो चलो ये चीज़ें पहले पढ़ी हुई हैं तो आपको करने में थोड़ी आसानी हो जाएगी। केमिस्ट्री के लिए भी सेम अप्रोच हम लोग करेंगे। मेन टारगेट हमारा यही है कि जो 32 नंबर की सेक्शन है इसमें हर एक बच्चे को 25 प्लस तो स्कोर करवा ही दे। और बायो के भी क्लासेस आपको मिल जाएंगे। बहुत सारे बच्चे होंगे जिन्होंने बायो नहीं पढ़ी है, तो आपको बेसिक से करवाने की कोशिश हमारी रहेगी। बेसिक से करवाएंगे तो उसको कोशिश यही है कि जो Mcqs बनते हैं उसको हम लोग वहाँ पे आंसर कर दें। अब मैं अपनी पर्सनल बात करूँ तो मेरे को फिजिक्स केमिस्ट्री में के साथ मैं कंफर्टेबल हूँ, बायो के साथ मैं कंफर्टेबल नहीं था कभी भी। लेकिन जो हमारी टीम है उन्होंने ये एश्योरेंस हमें दिलवाई है कि वो आपको बेसिक से पढ़ा के एडवांस तक जो पेपर में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं उसके आंसर आप लोग पेपर के एंड में कराओगे, तो हम उन पर पूरा भरोसा करते हैं अपनी टीम पे। नेक्स्ट सेक्शन की अगर मैं बात करूँ, देखो ये सेक्शन थोड़ी जानी पहचानी है, सेक्शन बी बत्तीस मार्क्स की है ये सेक्शन भी, बहुत एक बड़ा स्कोर है, बहुत एक ज़्यादा नंबर है जो यहाँ पे है। अब इसके जो टॉपिक्स है वो क्या है, बेसिक न्यूमेरिकल एबिलिटी। अब बेसिक न्यूमेरिकल एबिलिटी में क्या आ जाता है, देखो बेसिक न्यूमेरिकल एबिलिटी में आपके सब टॉपिक्स आ जाते हैं, जिसमें टाइम एंड वर्क जो भी आपने VLW के लिए पढ़ा था उसमें कोई भी क्वेश्चन यहाँ पे डाल सकते हैं और आप इसको चैलेंज नहीं कर सकते। सब आपका बेसिक न्यूमेरिकल एबिलिटी के अंदर ही कंसिडर किया जाता है। नंबर सिस्टम हो गया, सिंप्लीफिकेशन के क्वेश्चन हो गए। उसके बाद डीआई आपको यहाँ पे लिखी है, डीआई मतलब डेटा इंटरप्रिटेशन। डेटा इंटरप्रिटेशन के ऊपर आज इस VLW के पेपर में सिर्फ एक क्वेश्चन पूछा गया था Jkssb के द्वारा, जो कि कहीं ना कहीं थोड़ा सा नाइंसाफी थी, बट यहाँ पे 32 नंबर हैं, वहाँ पे सिर्फ 18 थे, तो कहीं ना कहीं मैनेज करने में थोड़ी सी मुश्किल रही होगी। बट यहाँ पे डीआई अगर आएगी तो 3 से 4 क्वेश्चंस की आपको ज़रूर बनेगी। इसके अलावा profit and loss, compounding, discounting, mensuration, geometry including coordinate geometry यहाँ पे स्पेसिफिकली लिखा है। तो यहाँ पे ज्योमेट्री की अगर बात करूँ तो आपके ट्रायंगल, सर्कल, क्वाड्रिलेटरल तो आपको पढ़ना ही पढ़ना है, साथ में आपको कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री भी यहाँ पे पढ़नी पड़ेगी, उस पर भी क्वेश्चंस बन सकते हैं। ट्रिग्नोमेट्री और फंडामेंटल स्टैटिस्टिक्स यहाँ पे लिखा है इंक्लूडिंग प्रोबेबिलिटी। अब ये जो फंडामेंटल ऑफ स्टैटिस्टिक्स है, आप लोगों को अब स्टैटिस्टिक्स जो आप लोग पढ़ रहे हैं वो आप पढ़ रहे हैं हमारे Finance Accounts Assistant के लिए, लेकिन यहाँ पे ये जो सेक्शन मेंशन करी गई है, अब इसमें किस लेवल तक पढ़ना है, कितना आपको पढ़ना है कि यहाँ पे क्वेश्चन निकल जाए, तो ये देखना होगा, क्योंकि फंडामेंटल ऑफ स्टैटिस्टिक्स स्टैटिस्टिक्स एक बहुत छोटा सा टॉपिक है और अगर प्रोबेबिलिटी भी ऐड कर दोगे तो हार्डली तीन से चार टॉपिक यहाँ पे बनते हैं। बट इसमें भी एक ऊपर ऊपर से ओवरव्यू हम लोग कोशिश करेंगे कि आपको हर एक टॉपिक का मिल ही जाए, ताकि अगर पेपर में एग्जामिनर थोड़ा सा बाहर निकलता है अगर, तो आप वहां पे आंसर इसको कर देंगे। तीसरी सेक्शन पे आते हैं जो एक जर्नल सेक्शन है, चौबीस क्वेश्चन चौबीस मार्क्स की है। सिलेबस की अगर मैं बात करूँ तो क्या क्या है यहाँ पे, देखो करंट इवेंट्स है, जो VLW में करंट इवेंट्स पूछे गए थे Jkssb के द्वारा, आ, उनका लेवल जो था वो कहीं ना कहीं मॉडरेट था, ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं था। इसके अलावा अगर हम बात करें करंट इवेंट्स के अलावा तो History यहाँ पे लिखी है। अब बात यहाँ पे इस बार मॉडर्न History की नहीं करी हुई, जैसे हम लोग अभी तक पढ़ते आते हैं कि फ्रीडम स्ट्रगल, तो उसमें हम लोग मॉडर्न History पे स्ट्रेस रखते हैं, यहाँ पे सिर्फ History लिख दी गई है, तो हमें एंशियंट के साथ साथ थोड़ी सी हमें मिडिवियल भी पढ़नी पड़ेगी। अब ये जो मिडिवियल एंशियंट है कितनी पढ़नी है ये डिपेंड करता है, क्योंकि देखो एग्जाम जो है वो फॉरेस्टर का है, हार्डली एक या दो क्वेश्चन आपको यहाँ से पूछे जाएंगे, तो जो इंपॉर्टेंट इवेंट्स हुए थे उस पर आपको स्ट्रेस रखना है, तो उसकी क्लासेस आपको फॉरेस्टर के कोर्स में मिल जाएगी। अब ज्योग्राफी साथ में लिख दिया गया है। अब यहाँ पे वही चीज़ें, रिवर एंड लेक्स, आपको पॉलिटिकल एंड फिजिकल डिवीजन, इसके अलावा क्लाइमेट वगैरह, ये जो बेसिक आप पढ़ते आ रहे हैं Jkssb के लिए, वही टॉपिक्स आपको पढ़ने हैं। बट कट शॉर्ट में इस बार इन्होंने मेंशन नहीं करा हुआ सब टॉपिक्स का, तो इन्होंने सीधा सीधा लिख दिया। इसके अलावा इंडियन पॉलिटी और कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया साथ साथ में लिखा है, तो आपको वही इंडियन पॉलिटी के ऊपर भी क्लासेस जो है वो मिल जाएंगी। आपको उसको ध्यान से पढ़ना है, नोट्स कोशिश करो कि उसके खुद बनाने की। इसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन है जिस पे आप लोग क्वेश्चंस एक्सपेक्ट कर सकते हो वो है general issues related to forest, wild life, environment, biodiversity and climate change. तो इसके जो आपको बता दूं, यहाँ पे ये जो जर्नल इश्यूज हैं, तो यहाँ पे ये जर्नल इश्यूज आपके या तो जो स्टैटिक की फॉर्म में है वो पूछे जा सकते हैं, या फिर जो करंट इवेंट्स होंगे आपके पेपर से छः महीने पहले के, वहाँ पे ये क्वेश्चन जो है फ्रेम करे जा सकते हैं कि अगर कोई आपका बाय आ, कोई पार्क है या कोई आ, अगर न्यूज़ में आता है तो वो किस स्टेट में है, तो इस तरीके के क्वेश्चन जो है, जर्नल इश्यूज जो हैं ये आपसे पूछे जा सकते हैं। या फिर आपको इस पे ध्यान रखना है कि किस तरीके से बायोडाइवर्सिटी, क्लाइमेट चेंज लिखा है, कितनी कन्वेंशन हुई है, कहाँ कहाँ पे हुई है, पुरानी कौन सी थी, लेटेस्ट कौन सी है और कौन कौन सी न्यूज़ में थी, कहाँ पे क्या साइन हुआ था, तो इसका ध्यान आपको रखना है। ये क्वेश्चन जो है Jkssb इसी लेवल पे घूमता है। नेक्स्ट पे आते हैं, ये जो बत्तीस नंबर होंगे ये कैसे मार्क्स हैं इन दोनों सेक्शंस की अगर बात करूं जिसमें आप आराम से पूरा स्कोर कर सकते हो। सेक्शन डी में इन्होंने सिर्फ लॉजिकल रीजनिकल रीजनिंग और एनालिटिकल एबिलिटी लिख दिया है, तो इसमें जो आपका VLW की रीजनिंग थी ऑलमोस्ट आपको वो सारी एक बार फिर से पढ़नी पड़ेगी। एनालिटिकल एबिलिटी में आपके स्पेस विजुअलाइजेशन ये सब चीज़ें जो है वो आ जाएंगी, और लॉजिकल रीजनिंग में आपका ब्लड रिलेशन, सेलोगिज्म, ये सब यहाँ पे जो है आपको पढ़ना पड़ेगा, और ये 16 मार्क्स का है। लास्ट सेक्शन पे आते हैं, डिसीजन मेकिंग और प्रॉब्लम सॉल्विंग को 16 नंबर अलग से दिए गए हैं। अब यहाँ पे क्या होता है, मैं आपको एक ओवरव्यू दे देता हूँ इस पर्टिकुलर टॉपिक का। देखो डिसीजन मेकिंग में क्या होता है, डिसीजन मेकिंग में आपको आ, किसी एक सिचुएशन पे कोई चीज दे दी जाती है और आपको अप्रोप्रिएट ऑप्शन पे वहां पे मार्क करना होता है कि अगर आप उस सिचुएशन में होते हैं तो आप क्या डिसीजन लेते हैं। तो ये जो क्वेश्चंस होते हैं इस पे 100% एक्यूरेसी मेंटेन करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। प्रॉब्लम सॉल्विंग की अगर बात करूं, आपका स्टेटमेंट कंक्लूजन, स्टेटमेंट अजम्पशन, ये सब भी इसका पार्ट बन सकते हैं अगर क्वेश्चन पूछा जाएगा तो। तो वहां पे ये चीजें आपकी आ सकती है डिसीजन मेकिंग में, और प्रॉब्लम सॉल्विंग में तो आपको कुछ भी जो है दे दिया जा सकता है। इसके ऊपर डिटेल में क्लासेस आपको मैं दे दूंगा। ये जो ये कंपोनेंट है ये इसको मैं खुद करवाऊंगा। लॉजिकल रीजनिंग, एनालिटिकल एबिलिटी और ये जो आपका बेसिक न्यूमेरिकल एबिलिटी है, ये दो सेक्शंस को भी जो है मैं हैंडल करूंगा। सेक्शन सी जो है इसको हमारी टीम हैंडल करेगी सारी मिलके। कंपोनेंट्स डिवाइड कर लेंगे, Mcqs कोशिश करेंगे हर एक पे आपको प्रॉपर करवा दिए जाए। और जो सेक्शन ए है इसमें हमारे टीम के तीन नए मेंबर्स ऐड हुए हैं, तीनों के तीनों अपनी अपनी फील्ड में महारथी हैं। वो तीनों मिलके आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो में ट्रेन कर देंगे। एग्जाम के एक डेढ़ महीने का टाइम लगेगा हम लोगों को और आपको यहाँ पे करवा देंगे। उसके बाद MCQ सीरीज जो अलग से आती है आपके लिए एग्जाम से ठीक थोड़ी देर पहले, वो मैं लेके आऊंगा ताकि आप लोग एक पूरे प्रिपेयर हो जाओ अपनी तैयारी को चेक करने के लिए। और इसकी टेस्ट सीरीज वगैरह सब हम लोग बाद में लॉन्च करेंगे, अभी नहीं करेंगे। फिलहाल पहले मेन प्रायोरिटी है कि आपको एग्जाम के लिए तैयार करवा दें। बहुत अच्छी पोस्ट है, जितने बच्चों ने इसके लिए तैयारी करी है आप लोगों को बता दूं इतना भी ज़्यादा हवा बनाने की ज़रूरत नहीं है इसके सिलेबस को। सिलेबस हाँ क्लियरली मेंशन नहीं है, बट ऐसा नहीं है कि कुछ पढ़ा नहीं है, आप लोग इसमें भी बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हो अगर आप लोग अच्छे से तैयारी करते हो तो। जिसके लिए हम लोग आपको बता दें कि एक प्रॉपर कोर्स आप लोगों के लिए अवेलेबल हो चुका है TRIPLE S ऐप पे, आप वहां से इसको कर सकते हो। और जो हमारे फाइनेंस के बच्चे हैं जो हमारे साथ जुड़े हैं, फाइनेंस के लिए आप लोगों को लाइव क्लासेस मिलेंगी। क्लासेस देखो यूट्यूब पे चलेंगी क्योंकि ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसपे कम से कम भी हज़ार से ज़्यादा लेक्चर्स तो हमारे चैनल पे ही पड़े हुए होंगे। आपके वीडियो लेक्चर्स के लिए मुझे नहीं लगता आपको कहीं से कुछ भी पढ़ने की जरूरत होगी। आप बस टॉपिक का नाम लिखो, साथ में TRIPLE S लिखो, आपको टॉपिक मिल जाएगा। हम लोगों ने सारे कवर करवाए हैं। अगर आपको कोई डाउट आता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख देना या फिर आप कहीं पे मैसेज ड्रॉप कर देना, उसके लिए रिवीजन क्लास हम लोग अरेंज करवा देंगे। और जो मॉक टेस्ट शेड्यूल है यहाँ पे, इससे पहले क्या होगा, अब आप लोगों को एक टॉपिक जो है या एक सेक्शन जो है अब हम लोग आपको पहले ही बता देंगे, टॉपिक नहीं होगा। जैसे मान लो हम लोग आपको बता देंगे कि आपकी जो टेस्ट है वो इंडियन इकोनॉमी का होगा, तो 20 क्वेश्चंस का एक आपके लिए लाइव क्लासेस की फॉर्म में या रिकॉर्डेड क्लास की फॉर्म में Mcqs हम लोग ले आएंगे। आपका काम कुछ नहीं है, आपको बस अपने नोट्स को रिवाइज करना है, उसको शॉर्ट नोट्स में कन्वर्ट अभी से करना शुरू कर दो ताकि पेपर में प्रॉब्लम ना हो। तो तब उसके बाद ये जो 20 क्वेश्चंस होंगे उसमें आप लोग अपनी तैयारी को एनालाइज कर पाओगे कि कितनी अच्छी चल रही है। तो ये हम लोग यहाँ पे आपके लिए कर सकते हैं और TRIPLE S की टीम कर रही है। VLW का रिजल्ट आएगा, आप लोगों को पता चल जाएगा कि क्या सिलेक्शन रेट रहा है हम लोगों का। बाकी कमी हमारे एंड से कोई नहीं रहेगी। अगर आप लोग हमारे साथ तैयारी करना चाहते हैं आपको डाउनलोड कर लीजिएगा। बाकी क्लासेस का जो स्केड्यूल है मैंने आपको यहाँ पे बता दिया है। ऑल द वेरी बेस्ट, मिलते हैं कल नए लेक्चर के साथ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, अगर आप लोग लेना चाहते हैं तो आपको डायरेक्ट आप लोग वहां से भी कर सकते हैं। तो चलो मिलते हैं कल नए लेक्चर के साथ। आज के लिए सिर्फ इतना ही। Bye bye, take care, all the very best, see you soon, good night.